प्रश्न कह रहा है मीना और उसकी माता की आयु का अनुपात थ्री इस टू एट यानी कि तीन अनुपात आठ है तथा उनकी आयु का अंतर पैंतीस वर्ष है। चार वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात होगा। प्रश्न को समझते हुए चलिए, जब मैथ में आप दोस्तों प्रश्न को समझ जाएंगे तो आप सेकंडों में सॉल्व कर लेंगे। प्रश्न क्या कह रहा है, मीना और उसकी माता की आयु का अनुपात तीन अनुपात आठ है वर्तमान में है तथा उनकी आयु का अंतर कितना है दोस्तों, पैंतीस वर्ष है। चार वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात पूछ रहा है। तो पहले तो हम निकालेंगे दोस्तों वर्तमान में वो कितने वर्ष की हैं, वर्तमान में वे कितने वर्ष की हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए, कह रहे हैं आयु का अंतर कितना है पैंतीस और अनुपात क्या दिया है थ्री इस टू एट यानी कि तीन अनुपात आठ। तो दोस्तों ये अनुपात में कितने रेशियो का अंतर आ रहा है, रेशियो में देखेंगे अनुपात में कितने का अंतर है दोस्तों, तीन और आठ में कितने का अंतर है, कितने का अंतर है आप बोलेंगे आठ में से तीन घटा लेंगे पांच का अंतर है। ठीक है, यही पांच रेशियो बराबर कितने के बराबर आ रहा है वर्ष में दोस्तों, पैंतीस वर्ष के बराबर आ रहा है। यानी कि पांच रेशियो बराबर कितना आ रहा है, पैंतीस आ रहा है। तो एक रेशियो बराबर दोस्तों क्या हो जाएगा, पैंतीस को हम पांच से भाग दे देंगे सात आ जाएगा। एक रेशियो बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, सात वर्ष आ जाएगा। और वर्तमान में उनकी आयु का अनुपात क्या है दोस्तों, मीना और उसकी माता का थ्री इज टू एट है। क्या है, थ्री इज टू एट है। तो उनकी उम्र क्या होगी वर्तमान में दोस्तों, एक रेशियो बराबर सात है तो तीन रेशियो बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, मीना की उम्र हो जाएगी सात त्रिका इक्कीस हो जाएगा। और उसकी माता की क्या हो जाएगा दोस्तों, एक रेशियो बराबर सात है तो आठ रेशियो बराबर सात बटे छप्पन वर्ष हो जाएगा। क्या हो जाएगा, मीना की आयु इक्कीस वर्ष हो जाएगी वर्तमान में और उसकी माता की आयु क्या हो जाएगी, छप्पन वर्ष हो जाएगी। उसके बाद कह रहा है चार वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात। तो दोस्तों मीना की आयु इक्कीस है तो इक्कीस में हम चार जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, पच्चीस हो जाएगा। इक्कीस में चार जोड़ेंगे क्या हो जाएगा, पच्चीस। और छप्पन में दोस्तों चार वर्ष जोड़ेंगे, दोनों में तो चार वर्ष बाद अगर जो पूछ रहा है तो दोनों में चार चार वर्ष जोड़ेंगे। ठीक है, दोनों की उम्र चार वर्ष बड़ी होगी। छप्पन में चार जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, साठ हो जाएगा। अब रेशियो बताना है तो रेशियो के लिए क्या करते हैं दोस्तों, हम कटा के उसका छोटा रूप कर देंगे, वही उसका अनुपात हो जाएगा। तो रेशियो के लिए हम दोस्तों अगर जो हम 25 को 5 से काटे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, पाँच पच्चे पच्चीस और 60 को दोस्तों 5 से काटे तो 12। तो रेशियो क्या आ जाएगा दोस्तों, पाँच अनुपाते बारह का रेशियो आ जाएगा चार वर्ष बाद। क्या आ जाएगा, पाँच अनुपाते बारह। पाँच अनुपाते बारह किस ऑप्शन में है दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इस प्रकार के प्रश्न है दोस्तों, तो आपको करना क्या है, बस इसका अंतर देखना है। रेशियो में पांच का अंतर है वही पैंतीस वर्ष, यानी सात क्या हो जा रहा है, एक, यानी कि एक रेशियो बराबर सात वर्ष आ जा रहा है। पांच रेशियो बराबर पैंतीस तो एक रेशियो बराबर सात वर्ष। और यहाँ पे कर लेंगे सात तिरिक आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, सात तिरिक का इक्कीस हो जाएगा और सात अट्ठे छप्पन हो जाएगा। चार वर्ष बाद पूछा था तो 25 और 60, और 25 और 60 को पाँच पच्चे पच्चीस और पाँच बारह हम साठ, यानी पाँच अनुपाते बारह, पाँच अनुपाते बारह किस ऑप्शन में है? तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। इस प्रश्न के लिए भी दोस्तों आपको पेन उठाने की जरूरत नहीं है, आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो आप इस प्रश्न का भी आंसर सेकेंडों में दे लेंगे। एक्स मान के करेंगे तो लंबा हो जाएगा, बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सारे प्रश्नों को एकदम अच्छे से समझ गए होंगे।